art क्या बनाते हो, photo बना के दिखाओ ना। आज हम लोग बात करने वाले हैं बेसिकली इसी बारे में, resemblance का कितना इम्पोर्टेंस है drawing में और कितने ज़्यादा हमें resemblance किसी भी पोर्ट्रेट में या किसी भी drawing में चाहिए होता है, और resemblance का वाकई में मायने क्या है, एग्जैक्टनेस का मायने क्या है, रियलिस्टिक पोर्ट्रेट्स का मतलब क्या होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो चलो आज इसकी शुरुआत करते हैं। सुबह के बजे हैं 10:30 और मैं यहाँ पे कर रहा हूँ नाश्ता। तो आप लोगों से सोचा कुछ बात कर लूँ, चलो शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली सबसे इम्पॉर्टेंट बात इसमें ये है कि resemblance एक अलग वर्ड है, रियलिस्टिक पोर्ट्रेट्स एक अलग वर्ड है, ठीक है। जब भी हम पोर्ट्रेट बनाते हैं किसी का या किसी भी इंसान का या किसी दूसरे वाइल्ड life हो या कोई भी ऐसा पोर्ट्रेट हो जो हम ड्रॉ करते हैं, उसमें क्या होता है, अलग अलग विधाएं हैं art की, ठीक है। एक विधा है जो कि है realism, जिसमें हम काम करते हैं कि बिल्कुल जैसा इमेज है वैसा ही हमारी drawing होनी चाहिए। अब इसके कई तरीके हैं बनाने के, जो लोग बहुत बिगनर हैं उनके लिए मैं बता देता हूँ, बाकी लोगों को तो काफ़ी पता होगा कि इसकी एक तरीका है कि आप ऑब्जर्वेशन टेक्निक यूज़ करते हो, अपनी आंखों से ऑब्जर्व करते हो, अपने हाथों से, अपने पेंसिल से, बैम्बू स्टिक से, किसी भी चीज़ से भी आप ऑब्जर्व करके उसको ट्रांसफ़र करते हो उस इमेज को वहाँ से उठा के, या फिर कई सारे लोग प्रोपोर्शनल डिवाइडर भी यूज़ करते हैं, जो मैंने भी यूज़ किए थे इनिशियली और मैंने उसका वीडियो भी बनाया हुआ है art वाले चैनल पे, वो आप लोग देख सकते हो जाके। कुछ लोग ऐसे हैं जो बेसिकली ये तरीका ऑप्ट करते हैं कि ग्रिड मेथड को यूज़ करते हैं कि वहाँ से उस पर ग्रिड्स बनाते हैं और फिर उस ग्रिड पे वैसा ही ग्रिड अपने पेपर पे बनाते हैं और उसको उठा करके ट्रांसफ़र करते हैं वैल्यूज़ को। अब चाहे तो प्रोपोर्शनल डिफरेंसेस हो, मतलब यहाँ पे इमेज छोटी हो वहाँ पे बड़ी हो, तो भी वो ट्रांसफ़र हो जाता है ग्रिड मेथड से बड़ी आसानी से। और तीसरी जो टेक्निक है उसके बारे में क्या बात की जाए, आपको पता ही है कि कैसे ट्रेस आउट कर लिया जाता है एक इमेज से दूसरी इमेज पे। सही गलत कुछ भी नहीं है, पहली बात मैं ये बता देता हूँ कि कुछ गलत नहीं है, कुछ सही नहीं है, सब कुछ सही है। जहाँ तक आपका मन करे, जहाँ तक आप का कॉन्शियस अलाउ करे वहाँ तक आप करो, that is different thing. But अभी जो इम्पोर्टेंट बात मैं आपको बताने वाला हूँ, मेरा जो एम है यहाँ पे अभी बताने का, वो ये है कि आप resemblance और रियलिस्टिक पोर्ट्रेट्स या लाइकलीनेस को समझने की कोशिश करो। तो बेसिकली हर artist अपने तरीके यूज़ करता है किसी भी पोर्ट्रेट को बनाने के लिए, और जो उसका एम होता है, अगर उसको resemblance एग्जैक्टनेस चाहिए, मतलब अगर वो रियलिस्टिक पोर्ट्रेट पे काम कर रहा है तो वो realism अचीव करने की कोशिश करता है। अगर उसे realism नहीं चाहिए और कुछ और चीज़ चाहिए, अब यही चीज़ है जो कि शायद यूट्यूब पे इतनी ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं की गई है, ना ही किसी artist ने बताया है, ना ही कोई इस बारे में डिस्कशन करना चाहता है। शायद हो सकता हो इंडिया के बाहर के कुछ artist हों जो इस पर बात करते हों, लेकिन इंडिया में मैंने नहीं देखा अभी तक कोई कि इन सब चीज़ों पे बात करता हो। तो जैसे अब let's say एक हो गया realism, ठीक है, एक और तरीका है जो कि है मतलब art मूवमेंट की अगर बात करें तो बहुत सारे और भी तरीके हैं, जैसे कि मैं अगर बताऊं आपको, एक और तरीका है surrealism, एक और तरीका है जिसमें हम expresionism, एक और तरीका है impressionism, और भी बहुत सारे तरीके हैं जिससे हम मिनिमलिज्म, आजकल एक नया टर्म चला है मिनिमलिज्म, उसमें क्या करते हैं कि जो रेफरेंस इमेज है उसको आप मिनिमलिस्टिक अप्रोच से, मतलब कम से कम ऐसे फीचर्स उठा करके इसमें रखने होते हैं और कम से कम एफर्ट में जो पोर्ट्रेट ड्रॉ किया जाए, मतलब कुछ स्ट्रोक्स में दिखा करके आप पोर्ट्रेट अचीव कर लेते हो, कुछ लाइंस के थ्रू, कुछ हैचेस के थ्रू, और that is also a term of art जिसमें हम मिनिमलिस्टिक अप्रोच को ऑप्ट करते हैं। तो let's say कि अब कोई ऐसा बंदा है जो ऑब्जर्वेशन टेक्निक यूज़ कर रहा है, प्योर ऑब्जर्वेशन यूज़ कर रहा है, ल्यूमिस यूज़ कर रहा है, तो उसके जो रिजल्ट्स का judgement होता है वो उसी अकॉर्डिंगली होता है, उसको इसी तरह से स्केल किया जाता है कि हाँ इसने ये टेक्निक यूज़ की तो अप्रोच इसने ये वाला ऑप्ट किया तो इस तरह से रिजल्ट आए, तो 60% 70% भी अगर लाइकलीनेस वहाँ अचीव हो रही है तो उसको वेल एंड गुड माना जाता है। ये होते हैं parameters judging के, जो मैंने सोचा कि art competition चल ही रहा है तो मैं उस पर आपसे कुछ डिस्कशन कर लूँ। तो अभी मैं देख रहा था आप लोगों के art वर्क्स और वही मैं सेव कर रहा था यहाँ पे सिस्टम में, देखो तो बेसिकली जो भी अभी तक सेव किए हैं मैंने वो हुए हैं अभी 300 के अराउंड है, 312 यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, 312 आइटम्स हैं जो अभी सेव हुए हैं और ये आपके आर्ट वर्क्स हैं पूरे के पूरे जो अभी मैं सेव कर रहा हूँ। अभी चल रहा है, इस पर बहुत सारा काम अभी करना बाकी है। अभी 312 ही हुए, सोचो 1500 पहुँचते पहुँचते हो जाएगा। मैं कर रहा हूँ, एफर्ट कर रहा हूँ भाई, कर रहा हूँ, ठीक है, कर रहा हूँ। और मुझे लगता है जो मैंने आपको यहाँ पे समझाया है, it's not just कि किसी को let down करना है या किसी को उठाना है, ये एक बात नहीं है। बस सिंपल से मैंने आपको बताया है कि parameters कैसे होते हैं और resemblance बेसिकली क्या है। जब रिसेंबल आप समझना कोशिश करते हो, resemblance का मतलब होता है लुक अलाइक या सिमिलरिटी, ठीक है। It's not like exactness या accurate, accurate नहीं है इसका मतलब, वर्ड को समझो। इसीलिए artist यूज़ करते हैं resemblance वर्ड या लाइकलीनेस वर्ड, ठीक है। accurate वर्ड्स या एग्जैक्टनेस यूज़ नहीं करते, जनरली यूज़ नहीं करते। जब हाइपर realism की बात होती है तो वहाँ डेफिनेटली आप एग्जैक्टनेस यूज़ करते हो, बिल्कुल एक्यूरेट होना चाहिए, इंच बाय इंच मैच होना चाहिए, वो वहाँ पे यूज़ होते हैं words. But generally observation techniques में या जब लाइव करते हैं, हम लाइव डेमोन्स्ट्रेशन करते हैं, उसमें हम इस टाइप के वर्ड्स को नहीं यूज़ करके लाइकलीनेस जैसे वर्ड्स को यूज़ करते हैं कि जैसा पर्सन है वैसा दिख रहा है वो कि नहीं दिख रहा है, बस इतना होता है। exact नहीं दिखेगा, that is for sure. कोई भी आज तक जितने भी artist हुए हैं उसमें मुझे नहीं लगता कि भगवान के बाद कोई ऐसा है जो कि बिल्कुल exact बना सके, मैंने आज तक नहीं देखा। अगर आप लोगों ने देखा है तो मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में नीचे। तो आज यही छोटी सी बात करनी थी आप लोगों से। अब मुझे जल्दी से नीचे बताओ कि आज आप कितने घंटे art वर्क करने वाले हो, क्योंकि मैं art वर्क नहीं कर पा रहा हूँ, बहुत ज़्यादा काम है, दूसरे काम है उन सब में। और अभी फ़िलहाल इतना ही, thank you. उम्मीद करता हूँ कि मैंने जो आपको यहाँ समझाने की कोशिश की है वो आपको समझ में आया होगा। इसमें कोई भी हेटरेट नहीं है।
बस ये एक लर्निंग है जो मुझे लगता है कि हमारे आपस में शेयर होनी चाहिए, जो मेरे थॉट्स हैं तो वो मैंने आपके साथ शेयर किए। Thank you so much, love you all friends, bye, keep doing great art work, thank you. और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करो यार, बहुत कम सब्सक्राइबर हैं भाई, बढ़ाओ इसको प्लीज़, हेल्प करो। नीचे एक लाल रंग का बटन है, उसके साथ जो भी करना है करो, लेकिन वो बस सब्सक्राइब हो जाए कैरी वाले स्टाइल में। Thank you, bye.